सेवन जिसका नाम है द फ़ेमस VILLAGER, यानी कि बहुत ही मशहूर गाँव वाला। ये कौन होता है? ये होते हैं हमारे पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। आज हम उनकी कहानी पढ़ेंगे, थोड़ी शॉर्ट में उनके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो आइए चलिए पढ़ते हैं स्टोरी को। Doctor Rajendra Prasad was the first president of India. He was a man of great intelligence, but he led a simple life. He paid little attention to his appearance and was shy in nature. He was dark and skinny with a thick mustache. Doctor Rajendra Prasad ji हमारे सबसे पहले राष्ट्रपति थे इंडिया के। वो बहुत ही ज़्यादा विद्वान थे, ठीक है, उनके पास बहुत ही ज़्यादा नॉलेज थी, लेकिन वो अपना जीवन बहुत ही सादेपन से व्यतीत करते थे। वो अपने अपीयरेंस यानी कि अपने लुक्स पे बहुत ही कम ध्यान देते थे और बहुत ही शर्मीले मिजाज के थे। उनकी स्किन थोड़ी सी सांवली थी और बहुत ही पतले थे वो। स्किनी मतलब पतले होना, और उनकी बहुत ही मोटी मूछ थी। Doctor Prasad was well known as a national leader much before India became independent. Once he had to travel by train to a remote town. यहाँ पे बताया गया है कि जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे वो हमारे राष्ट्र के बहुत ही अच्छे और बहुत ही जाने माने लीडर्स में से एक थे। कब? जब हमारा देश आज़ाद भी नहीं हुआ था तब से। एक बार की बात है कि उन्हें एक बार किसी दूर के एक गांव में बाई ट्रेन जाना पड़ा। It was eight o'clock. कितने बजे थे? आठ बजे थे। इन द नाइट, रात के आठ बजे थे जब उन्हें स्टेशन पर उतरना पड़ा। He was wearing a cotton dhoti kurta and a Gandhi cap. In this dress looked like an ordinary villager. जब वो रात को स्टेशन पे उतरे थे, रात के करीब आठ बजे पे, तो उन्होंने क्या पहना हुआ था? धोती कुर्ता पहना हुआ था कॉटन का, और गांधी वाली कैप पहनी हुई थी जो वाइट कलर की होती है। उस ड्रेस में वो बिल्कुल सिंपल एक आम गांव वाले की तरह नज़र आ रहे थे। द प्लेटफॉर्म वाज डिजर्टेड, मतलब कि प्लेटफॉर्म पे कोई लोग नहीं थे, खाली पड़ा हुआ था। Doctor Prasad lodged his rolled quilt in the crook of his arm and walked to the station master's office. उन्होंने क्या किया, जो अपना बेडशीट होता है उसको रोल किया और उसका गोल बना के अपने आर्म पिट के नीचे डाल दिया, यानी कि अपनी बाजू में उसको रख लिया, और वो स्टेशन मास्टर के ऑफिस की तरफ चल पड़े। With great politeness he asked the station master, could I make a telephone call, it's an important matter.
उन्होंने बड़ी ही नम्रता के साथ स्टेशन मास्टर से क्या पूछा कि मैं एक टेलीफोन कॉल कर सकता हूँ, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी काम है। Station master gazed at him for a while. He thought the man in front of him was a mere villager. अब स्टेशन मास्टर ने उसे थोड़ी देर तक पहले घूरा, फिर वो सोचने लगा कि ये तो एक साधारण सा गाँव वाला है। तो उसने क्या कहा, want to make a call, who do you think you are. वो उससे पूछता है कि तुम्हें कॉल करना है, तुम अपने आप को समझते क्या हो। तो doctor Rajendra Prasad wanted to introduce himself. वो अपने आप को बताना चाहते थे कि मैं कौन हूँ। उन्होंने जैसे ही कहा राजेंद्र प्रसाद कांग्रेस, तो बिफोर ही कुड फिनिश, वो अपना सेंटेंस ख़त्म ही कर पाते, स्टेशन मास्टर ने उन्हें बीच में ही रोक दिया और क्या कहा, no no, Rajendra Prasad is not going to be here tonight, you may go now. उन्होंने कहा कि राजेंद्र प्रसाद अब यहाँ आज रात को नहीं आने वाले हैं, तुम चले जाओ। He did not allow Doctor Prasad to make his call. उन्होंने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को टेलीफोन कॉल करने से मना कर दिया। अब डॉक्टर प्रसाद इतने शाय थे कि उन्होंने कुछ कहा ही नहीं उस स्टेशन मास्टर को। ठीक है, that he was speaking to Rajendra Prasad himself. उन्होंने उस स्टेशन मास्टर को ये चीज़ बताई ही नहीं कि वो खुद राजेंद्र प्रसाद से ही बात कर रहा था। तो ये थी उनकी स्टोरी जो उनके सादेपन को बताती है। ठीक है, कि वो कितनी सिंपल लाइफ जीते थे कि लोग उन्हें पहचान ही नहीं पाते थे कि इतना महान लीडर भी ऐसा हो सकता है। अब यहाँ पे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के बारे में हमें कुछ बताया गया है, वो क्या है आइए जानते हैं। Doctor Rajendra Prasad was one of the main leaders of the Indian independence struggle. In 1942, he participated in the Quit India movement against the British rulers of our country. यहाँ पे बताया गया है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बहुत से जो हमारे लीडर्स हुआ करते थे जब हमारा देश आज़ाद हो रहा था, उसके जंग में जितने भी नेता थे उसमें सबसे मेन भूमिका भी इन्होंने भी निभाई थी। उन्होंने 1942 में किसमें पार्टिसिपेट किया था? भारत छोड़ो आंदोलन में, जिसको क्या कहा जाता है? Quit India movement. ये आंदोलन जो ब्रिटिश सरकार थी उसके खिलाफ लड़ा गया था हमारी कंट्री में। उस दौरान the British arrested him and put him in prison for 3 year. उस दौरान ब्रिटिश वालों ने इन्हें जेल में डाल लिया था पूरे 3 साल के लिए। While in jail he wrote his autobiography which was 900 pages long. और जिस दौरान वो अपने जेल में थे उन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी। ऑटोबायोग्राफी क्या होती है? एक किताब होती है जो खुद पर लिखी जाती है, खुद से, यानी जो इंसान अपने बारे में ही खुद से लिखता है उसे ऑटोबायोग्राफी कहते हैं। और वो कुल 900 पेजेस की इतनी लंबी थी।
India got freedom from the British in 1947. On 26 January 1950, Dr. Prasad became the first president of the country. He served as president for 12 years. He was awarded Bharat Ratna, India's highest honor, in 1962. His life teaches us the value of simplicity. जब हमारा देश आज़ाद हुआ था, कब हुआ था? 1947 में। और 26 जनवरी 1950 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का पहला राष्ट्रपति घोषित किया गया था। वो एज अ राष्ट्रपति कितने साल तक रहे थे? 12 साल तक। उन्हें भारत रत्न अवार्ड भी दिया गया था, जो बहुत ही ज़्यादा हाई ऑनर का अवार्ड है। कब? इन 1962 में। इनकी लाइफ हमें किस चीज़ के बारे में बताती है? द वैल्यू ऑफ सिंप्लिसिटी, कि सिंपल रहना, सादापन कितना ज़रूरी होता है। भले ही आपके पास कितने ऐशो आराम क्यों ना आ जाएं, आपकी जो सिंप्लिसिटी है, आपका नेचर है, वही आपके व्यक्तित्व को प्रकट करता है। तो ये थी स्टोरी हमारी किसके बारे में? द फेमस villager, यानी कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी।